सूर्यदेव को जल चढ़ाते समय भूल से भी ना करें, यह गलती बढ़ना जीवन भर रहेंगे। गरीब इसी के साथ हम जाएँगे कि सुहागन महिलाओं को किस दिन सूर्यदेव को जल नहीं चढ़ाना चाहिए, वरना आपके घर में आती है भयंकर गरीबी। सूर्यदेव हो जाती है क्रोधित। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखे हर हर महादेव। दोस्त, सूर्य देव को जल चढ़ाते समय भूल से भी ना करें ये गलतियां। सनातन धर्म में सूर्य को जल देने की परंपरा है, वैदिक काल से चली आ रही है, परंपरा आज भी निभाई जाती है। सूर्य की पूजा भगवान राम प्रत्येक दिन किया करते थे। शास्त्रों में भी कहा गया है कि हर दिन सूर्य को जल देना चाहिए। सूर्य को प्रत्यक्ष देवता माना गया है क्योंकि हर दिन इनके दर्शन प्राप्त होते हैं। बहुत से लोग इस नियम का पालन भी करते हैं। पुराणों के अनुसार भी कहा जाता है कि संसार के समस्त मानव को स्नान करने के पश्चात सूर्य देव को अवश्य जल चढ़ाना चाहिए। तांबे के लोटे से जल चढ़ाना बहुत ही अच्छा माना जाता है। जल के साथ अक्षत और फूल मिश्रित कर सूर्यदेव को चढ़ाने से सूर्यदेव बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं। जल को चढ़ाते समय सूर्यदेव के मंत्र का उच्चारण भी करना चाहिए। इससे मन में सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। जिन लोगों का स्वास्थ्य अक्सर खराब होता है, अगर वो लोग हर सुबह स्नान करने के उपरांत सूर्यदेव को जल चढ़ाते हैं तो उन्हें स्वास्थ्य संबंधी जितनी भी समस्या होती है उन सभी का निवारण प्राप्त हो सकता है। बहुत से लोगों की कुंडली में सूर्य की दशा ठीक नहीं होती। इन लोगों को अवश्य ही रोजाना स्नान करने के बाद सूर्य देव को जल चढ़ाना चाहिए। इससे उनके घर में जो भी खराबी है उसमें सुधार आ सकता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि नियमित तौर पर जल चढ़ाने के बाद भी कोई अपेक्षित परिणाम हासिल नहीं हो पाते। ऐसे हालातों में इन उपाय से विश्वास उठने लगता है, जो कि किसी भी रूप से सही नहीं है। हो सकता है आप कुछ ऐसा कर रहे हो जिससे वो उपाय विफल हो रहा हो या फिर आपका तरीका सही ना हो। तो चलिए जान ले कि सूर्य देव को जल चढ़ाते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर ले। दोस्तों, पहली बात, पूर्व की ओर मुख रखें। सूर्यदेव को हमेशा पूर्व की ओर मुख करके ही जल चढ़ाना चाहिए। हमेशा सूर्य की दशा जब पूर्व की ओर हो उस वक्त ही जल चढ़ाने का प्रयत्न करना चाहिए। जल चढ़ाते समय उस जल के छींटे आपके पैरों के ऊपर नहीं पड़ने चाहिए। हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि आप जहां से भी जल चढ़ा रहे हैं उस स्थान से सूर्यदेव को देने वाले अर्घ का जल आपके पैरों में कभी भी किसी भी हाल पर नहीं गिरना चाहिए।
अगर जल चढ़ाते वक्त आपके पैरों पर वो जल गिरता है तो ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इससे सूर्य देव क्रोधित होते हैं, आपके ऊपर किसी की अशुभ दृष्टि भी पड़ सकती है। ऐसे में जब भी आप सूर्यदेव को जल चढ़ाते हैं तो आप चाहे तो कोई खाली बर्तन भी नीचे रख सकते हैं और बाद में उस जल को किसी भी पेड़ की जड़ में डाल दे। सूर्यदेव को जल चढ़ाते समय सूर्यदेव के इस मंत्र का जप करें, ओम सूर्यनम। दूसरी बात, बिना स्नान किए जल ना चढ़ाएं। भूल से भी ये गलती ना करें कि बिना स्नान के सूर्यदेव को जल चढ़ाएं। सूर्यदेव को स्वच्छता बेहद पसंद है। ऐसे में अगर आप बिना स्नान की उन्हें जल चढ़ाएंगे तो वह आपसे नाराज हो जाएंगे और आप जिस कारण से उन्हें जल चढ़ा रहे हैं उस कार्य में भी आपको सफलता नहीं मिलेंगे। दोस्तों, तीसरी बात, ताम्रपात्र का उपयोग। आजकल प्लास्टिक का बड़ा फैशन चल रहा है। प्लास्टिक की किसी भी प्रकार की चीजों से सूर्यदेव को जल बिल्कुल भी अर्पित ना करें। इसके अलावा स्टील, पीतल, कांच इत्यादि पात्र का भी प्रयोग ना करें। सूर्यदेव को जल चढ़ाने के लिए हमेशा ताम्रपात्र का ही प्रयोग करना चाहिए। उसके पीछे वैज्ञानिक कारण यह भी है कि सूर्यदेव की उष्णता से प्लास्टिक से कुछ जहरीले गैसेस निकलते हैं जो हमारी सेहत के लिए भी अच्छे नहीं होते। चौथी बात, ब्रह्म मुहूर्त में ही हरकत करें। जल कोशिश करें कि ब्रह्म मुहूर्त में ही आप सूर्यदेव को जल अर्पित करें। ब्रह्म मुहूर्त का समय सुबह के तीन से पांच बजे का समय सूर्यदेव को जल अर्पण करने का सबसे अच्छा समय माना गया है। जल चढ़ाने से पूर्व आपकी नियमित क्रियाकलाप भी पूर्ण होने चाहिए। आप स्वच्छ वस्त्र पहनकर ही सूर्य को अर्घते ऐसा करने से नवग्रह अर्थात नवग्रह की कृपा जल चढ़ाने वाले व्यक्ति के ऊपर सदैव बनी रहती है। पांचवी बात, अक्षत और फूल अवश्य हो। सूर्य देव को जल चढ़ाते समय जल में अक्षत, रोली, फूल अवश्य होना चाहिए। अगर आपके पास कुछ भी ना हो तो अक्षत से काम चला सकते हैं। बस खाली सिर्फ जल ना चढ़ाएं। छठी बात, हाथ सर के ऊपर होने चाहिए। हमेशा अपने हाथों को इतना ऊंचा रखे कि सर के ऊपर हो और इस तरह से आप सूर्य देव को जल अर्पित करें। जब जल की धारा सूर्य देव को अर्पित करते वक्त गिरती है तो उसी धारा से सूर्य देव को देखना चाहिए। कहा जाता है कि ऐसा करने से व्यक्ति के ऊपर सूर्य देव की कृपा बनी रहती है और व्यक्ति के मन में सकारात्मक ऊर्जा भी प्रवेश करती है। सातवीं बात, चप्पल न पहने। मूल से भी आपके पैर में चप्पल होनी नहीं चाहिए। अगर आप सूर्य देव को चप्पल पहनकर जल अर्पण करेंगे तो वो आपसे रुष्ट हो जाएंगे और आपके किए हुए सभी कामों में रुकावटें आ जाएंगे और आपके जीवन में आपको कभी भी सफलता प्राप्त नहीं होगी। इसीलिए हमेशा सूर्यदेव को नंगे पैर ही रहकर जल अर्पण करना चाहिए।
आठवीं बात, रविवार के दिन अवश्य जल चढ़ाएँ। आप हर दिन सूर्यदेव को जल चढ़ाएँ या ना चढ़ाएँ, लेकिन रविवार के दिन सूर्यदेव को जल अवश्य चढ़ाना चाहिए, क्योंकि रविवार का दिन सूर्य भगवान का ही दिन है। इस दिन को अवश्य ही हर व्यक्ति को सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए। इससे अगर आपकी कुंडली में किसी भी प्रकार का कोई सूर्य से संबंधित दोष है तो वो दोष गुण में परिवर्तित हो जाएगा। सादा भोजन ले। अगर आप सूर्यदेव को हर दिन जल चढ़ाते हैं तो इस बात का अवश्य ध्यान रखें कि आप रविवार के दिन मांसाहारी का सेवन न करें। लाल रंग की सब्जी, मसूर की दाल न खाइए। अगर आप रविवार के दिन मिष्ठान ग्रहण करते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। रविवार के दिन लाल कपड़े भूल से भी ना पहने। दोस्तों, शनिवार को पीपल के पेड़ की पूजा करने से और दीपक जलाने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं, लेकिन रविवार को भी शाम में पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाने से फायदा मिलता है। इससे नौकरी पेशा लोगों का पद और प्रतिष्ठा बढ़ती है और व्यापारी लोगों को उनके बिजनेस में मुनाफा मिलता है। इसके अलावा पीपल के नीचे चोंगों का दीपक जलाने से ऑफिस में आपकी स्थिति अच्छी होती है, घर में धन और यश बना रहता है। रविवार की रात को एक गिलास दूध भरकर अपने सराहने रखे। आपको ये दूध इस तरह से रखना है क्या आपका हाथ लगकर गिर ना जाए, और अगले दिन सुबह यानी सोमवार को सूर्य उदय से पहले उठे स्नान करके उस दूध को बबूल के पेड़ में डालें। ये उपाय आपको लगातार 11 रविवार करना है, यानी कि पहले रविवार फिर दूसरे रविवार, इस तरह से आपको 11 बार करना है और ये क्रम बीच में टूटना नहीं चाहिए। ऐसा करने से घर में आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी। शास्त्रों के अनुसार कुछ महिलाओं को सूर्यदेव को जल नहीं चढ़ाना चाहिए। शास्त्रों में कुछ ऐसी महिलाएं बताई गई हैं जिन्हें सूर्यदेव को जल अर्पित नहीं करना चाहिए, वरना भयंकर पाप लगता है। तो आइए जानते हैं कि सूर्यदेव को जल किन महिलाओं को नहीं चढ़ाना चाहिए। नंबर एक, सबसे ज्यादा जो महिलाएं सवाल पूछती हैं वो ये है कि क्या मासिक धर्म के दौरान सूर्यदेव को जल अर्पित किया जा सकता है या नहीं। तो इस बारे में चलिए जानते हैं। दोस्तों, मासिक धर्म के दौरान औरतें अपवित्र होती हैं और इसीलिए मासिक धर्म के दौरान कुछ काम नहीं करने चाहिए। जैसे अचार को हाथ नहीं लगाना चाहिए, वो खराब हो जाता है, मंदिर नहीं जाना चाहिए, चौराहे पर नहीं जाना चाहिए क्योंकि इससे बुरी नजर लग सकती है, और ऐसे ही पौधों में पानी भी नहीं देना चाहिए, इससे पेड़ पौधे मुरझा जाते हैं, सूख जाते हैं। कोई भी धार्मिक कार्य भी नहीं करना चाहिए, इसीलिए आपको मासिक धर्म के दौरान सूर्यदेव को जल भी अर्पित नहीं करना चाहिए। मासिक धर्म के चौथे दिन स्नान करने के बाद ही आप कोई भी धार्मिक कार्य कर सकते हैं। नंबर दो, शादीशुदा महिलाएं।
जी हाँ दोस्तों, ऐसी सुहागन महिलाएं जिन्होंने अगर हिंदू रीति रिवाजों के साथ साथ फेरे नहीं लिए हैं तो आप इस अवस्था में सूर्य देव की आराधना नहीं कर सकते हैं। ऐसे में आप दूर रहे, बगैर साथ तेरे लिए कोई भी महिला सूर्य पूजा नहीं कर सकती। शास्त्रों में इस बात की कतई मनाही है। अगर आपने कोर्ट मैरिज भी की है तो फिर भी आप सूर्य पूजा करने में सक्षम नहीं है। पहले आप सात फेरे ले, तभी आप सूर्य देव को जल अर्पित कर सकते हैं। सात फेरे लेने के बाद आप किसी भी धार्मिक कार्य में शामिल हो सकते हैं और अगर आप शास्त्रों के विरुद्ध ऐसा करते हैं तो आप पाप के भागीदार बन सकते हैं। सूर्यदेव आपसे नाराज हो सकते हैं। दोस्तों, भरे ही कुंवारी कन्या सूर्यदेव की पूजा कर सकती हैं, जल अर्पित कर सकती हैं, लेकिन यहां हम बात कर रहे हैं शादीशुदा महिलाओं की। अगर आपने हिंदू रीति रिवाजों के साथ साथ फेरे नहीं लिए हैं तो कोई भी विवाहित स्त्री सूर्यदेव को जल अर्पित नहीं कर सकती। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय महाकाल।